तो आज हम करने वाले हैं बिग ब्रेन रिडल सॉल जो की 99 तशमलव 99 99 पतिश्यत भारती जनता नहीं कर पाती है तो हम कितर स्मार्ड है चलिए देखते हैं और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उसके फूट भेक के मारो या फिर मॉमबत्ती मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जारा चाहिए तो अभी मेहूल को सामने एक बंला दिखता है मेहूल बंले की तरव पढ़ता है तो दरवाजा लॉक था क्या आप ध्यान से देखेए बता सकते हैं डोर को ओपन करने का कोट क्या होगा ? ध्यान से सोचिए और आपका अंसर कमेंट कीचे मेरा दिमांग बहुत स्लो है मैतमेटिक में मेरे पचास समांग जाया दे सौ में से तो मुझे थोड़ा सा स्टाइम चीए एक सके कोई पैटन बन रहा है इसका कि यह कोई पैटन ही है जिसको जिससे खुलेगा यह लॉक तो तो चार फोर फोर एट 16 शोला बन रहा है बाराने बन रहा है फाइव तू वन टैन बन रहा है नाइनी थ्री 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 शिक्स 6 और 8 8 9 8 9 10 11 12 13 14 बन रहा है क्या बोल रहा हूं बहाई मैं क्या बोल रहा हूं एट टू एट नहीं नहीं फोर फोर जा टू फोर फोर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो फोर इंट फोर फोर 16 माइनस ये फोर 12 हो जाएगा वैसे ही सखेंड वाले ट्रैंगल में 5 इंट फाइट सेन माइनस 11 9 हो गया तो आखरी वाफे ट्रैंगल में ये इंट ही 16 माइनस 9 7 हो जाएगा तो code हो जाएगा 7 मेहुल code 7 प्रेस करता है और बंगले के अंदर आ जाता है बंगले के अंदर काफी अंधेरा होता है तभी मेहुल को सामने तीन डोर्स दिखते हैं ये क्या? तीनों डोर जिक्सो दिख रहे हैं पहला है एलियन जिक्सो डोर दूसरा है अनिमल जिक्सो डोर और तीसरा है टाइनासौर जिक्सो डोर अब ये डोर उसको खोलने के लिए मेहुल को पहले जिक्सो पजल सॉल करना होता मेहुल तोड़ा सोचता है और फटा-फट इन जिक्सो पजल को सॉल कर लेता है दो डोर open हो जाते हैं आप भी ऐसे ही Jigsaw Doors को solve कर सकते हैं मैंने आपके लिए Jigsaw Doors का game बनाया है जिसमें आपको अलग-अलग तरे के Jigsaw Doors को solve करना है गेम का link मैंने डिक्सिता हैं दे दिया है तीनों दर्वाजे खुल जाते है पहले दर्वाजे के पीछे जंगली शेर है अगर मेहुल यहां गया तो शेर उसे कच्च चबा जाएगा दूसरे दर्वाजे के पीछे क्रोकोडाइल्स है जो भूके है मेहुल अगर वहां गया तो क्रोकोडाइल्स मेहुल को खा लेंगे तीसरे दर्वाजे के पीछे पानी है और उस पानी में इलेक्ट्रिक वेव्ज है अगर मीहुल वहा गया तो वो शौक से मर जाएगा अब क्या करेगा मीहुल? कौन सा दर्वाजा चुनेगा मेहुल? आपको क्या लगता है? आपका अंसर कमेंट लिए है करकोडाल विद पानी उब करेंट दो मीइइ करेंट वेय वकर्ट यहोड़ेंट रह व माउजेंट आपका आइए आप लंगेशार आपको मेहुल तीसरे दरवाजे से जाएगा क्योंकि इलेक्ट्रिक सिटी तो है ही नहीं मतलब पानी ने इलेक्ट्रिक करें नहीं रहेगा तो मेहुल आराम से निकल जाएगा चलिए अगली पहली देखते हैं आगे बढ़ने से पहले इतनी मस्त पहली के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे ये तीन प्रोफाइल से इनको ध्यान से देखिए क्या आप इन तीनों प्रोफाइल को देखके बता सकते हैं कौन सा प्रोफाइल फेक है नकली है ज्यान से सोचे और आपका अंसर कमेंड कीचे एक जून 2015 माई 1999 पांच माच 1999 एक सेकेंड एक सेकेंड तो टाइम चीए एक जून 2015 माई पूने यूएस आगरा अगरा मिट पूने आगरा कोलेज दो जराट से दो जराट से दो जराट से दो जराटार अठारा 1999 भाई हाई स्कूल तुम जो है साथ साल की उमर में चलने जा यह ए बी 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 नंबर बी नंबर सभी चैलिए इसका अंसर देंगे अगर इस आदमी का बंदे 15 में 1999 है तो वो 2012 में 13 साल कई होगा 13 साल की उमर में उसका ग्रैजुएशन कैसे कम भी दो सकता है पर मैंने सभी बोला यह प्रोफाइल पेक है चलिए अगली पहली देख आगे बढ़ते हैं एफबियाए के ओफिस में हरकम मचा हुआ है अभी अभी एक खबर आई है कि उनके बीच में एक एलियन छुपा हुआ है जो सारी इंफॉर्मेशन उनके प्लानेट पे भेज रहा है दुनिया के बेस्ट डेटेक्टिव मेहुल को बुलाया जाता है एलियन को दुनिया प्र करन आदित्या या रोहन कौन हो सकता है मेहुल बहुत सोचता है पर उसे समझ नहीं आता क्या आप मेहुल की मदद कर सकते है एलियन को धूर्ने में आपका अंसर कमिए क्योंकि इलेना से एलियन बन रहा है अगर आप इलेना के अक्षर को देखेंगे तो समझेगा कि वो एलियन भी बन सकता है दिले नहीं एलियन है यह उनको समझ जाता है और वो एलियन को पकड़ लेता है चलिए अगली पहले दिले मुंबल में एक नया पागल खाना खुला है वहाँ भरती होने वाले पागलों को फ्री खाना मिलता है पहले ही दिन डॉक्तर से मिलने चार लोग हॉस्पिटल पहुझ गए चार वो बोल रहे थे कि उन्हें एडमिट होना है केतन बोलता है कि उसे उचाई से बहुत डर लगता है वो एक साइकल भी नहीं चला सकता संकेट बोलता है कि उसे पानी से बहुत डर लगता है वो पानी के नल की तरव भी नहीं देख सकता Roshni बोलती है कि वो क्लॉस्टोफरोबिक है उसे बन जगह में रहने से बहुत डर लगता है वो लिफ में जाते से बेहोष हो जाती है रोहन बोलता है उसे बैक्टेरिया और जम्स का फोबिया है वो दिन में सौ बार हाद धोता है डॉक्टर सबकी बाते सुनके उनके घर जाने का डिसाइड करता है ये है केतन का घर ये है संकेत का घर ये है रोष्ण का घर और ये है रोहन का घर चारों के घर देखने के बाद डॉक्टर तुरन समझ जाता है कि कौन सज बोल रहा है और कौन जूट डॉक्टर को कैसे समझता है क्या आप सोच के बता सकते है आपका अंसर कमेंट कीज़े शायद संकेत तुका लगा है मैंने भाई मेरा अंसर सही हो बस तुका वाला ही हो चाहे चलिए इसका अंसर देखते है संकेत को पानी से डर है फिर उसके घर में एक फिश पॉंट किसे रखा हुआ है मतलब वो जूट बोल रहा है रोशनी को बन जगवों में रहने से डर लगता है लेकिन अगर आप देखेंगे तो उसका घर हर जगा से बंद है मतलब वो जूट बोल रही है रोशन के घर में काफी पौदे है जिनसे बैक्टेरिया और जर्म जादा आएंगे मतलब रोशन भी जूट बोल रहा है सिरिफ केतन सज बोल रहा है उसके घर में तो बेड भी नहीं है और उसका टेबल भी कम हाइट का है चलिए अगली पहली देखेंगे राजीव उसकी घर्फ्रेंड प्रिया को लेके घर आता है राजीव वेलकम टू माइ होम प्रिया सौरी आज घर थोड़ा भिगरा हुआ है क्या करूं सिंगल हुना तबी रूं के कॉलर में प्रिया को लेडी शू दिखते है और वो राजीव से पूछती है तुम तो सिंगल हो, बैचलर हो, तो ये शू किसके है राजीव बोलता है कि ये शू मेरे बेहन के है वो कभी-कभी मेरे घर आती है फिर प्रिया की नजर उसके पूरे रूम पे पड़ती है और वो राजीव पे चिला के निकल जाती है क्यूँ? ऐसा क्या देखा प्रिया ने? क्या? आप बता सकते हैं? आपका अंसर कमेंट कीज़े ए फोड़ा देखना पड़ेगा हुन रूम सेंडल पड़े हुए हैं चलिए इसका अंसर देखते हैं अगर आप रूम को ध्यान से देखेंगे तो बेड के पीछे एक बॉक्स में बच्चों के खिलोने दिख रहे है दो जोड़ी स्लीपर्स भी दिख रहे है और एक एंगेजमेंट रिंग भी दिख रही है मतलब राजिव शादी शुदा है और वो जूट बोल रहा था इसलिए प्रिया चले जाती है इस पिचर को ध्यान से देखे अब इस पिचर को ध्यान से देखे अब बताए आपने कौन सा डॉक देखा था आप का अंसा कमेंट कीजिए अब बताए आपने कौन सी पैंसिल देखी थी आप का अंसा कमेंट कीजिए अब बताए आपने कौन सा कलर का बॉक देखा था आप का अंसा कमेंट कीजिए C वाला और इनके सही जवाब है डॉक का A है पेंसिल का B है और कलर का C है तो कैसी गई आपकी मेमरी टेस्ट और कितने सही किये आपने जल्दी से कमेंट कीजे एक किनापर ने आपके मॉम डाड और आपकी गर्ल्फ्रेंड को पकड़ लिया है वो आपसे दो पहली पूछेगा पहली पहली पे वो आपके मॉम और डाड को आजाद करेगा और दूसरी पहली पे आपकी गर्ल्फ्रेंड को वो आपसे पहली पहली पूछता है पानी है पर बाहर नहीं पूछ है पर बंदर नहीं दाड़ी है पर मूच नहीं दाड़ी है पर मूच नहीं आँख है पर जीव नहीं ये कह भाई मुझे रखता है मैं इस जवास आ रहे हैं दिखते हैं क्या अंसर होता है खुटा शेर नहीं और इसका सही जवाब है नारियल किटनैपर अब आपसे दूसरी पहली पूछता है लंबा तन है बदन है गोरा मीठे रहते मेरे बोल तन पर मेरे होते छेद भाशा का ना मैं करू भेद क्या बता सकते हैं ये क्या है आपका अंसर कमेंट कीचर लंबा तन है बदन है गोरा मीठे रहते मेरे बोल तन पर मेरे होते छेद भाशा का मैं ना करू भेद लं भातं है ब्धन है गोँरां मीठे हैते मेरे बोल ऐभी कोई लग रहे मुझे केला कि गैर्थ अपर गलत मैं समझो फॉल ही है शायद मीठे रहते मेरे बोल मीठा भी होता हो लां तन पर मेरे होते छेद छेद तो नहीं देखा मैंने भाशा का मैंना करूँ है केला वेसे हर जगा मिलता है वेसे हर फल जगा मिलता है लंबा तन है बदन है गोरा मीठे रहते मेरे बोल और इसका सही जवाब है बासूरी हमें कमेंड में बता है कि आप अपने मॉम डाट और आपकी गर्ल्फरेंड को आज़े लगता है कि मैं भी उन 99.9999 पतिश्यत वाली भारतिया इस दंता में आता हूं थोड़ा था 50% में आता हूं पर 50% में अपना ठीक डिफरेंट डिफरें